हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Exam Master चैनल में। और यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा सबसे पहली कोर्ट अपडेट हाई कोर्ट की, जी हाँ, urdu प्रकरण की। देखिए, सभी को इंतज़ार था कि 15 तारीख को हाई कोर्ट में urdu केस का क्या प्रभाव पड़ेगा। आपकी सहायक अध्यापक लिखित परीक्षा जो कि 27 मई को निर्धारित तिथि है परीक्षा नियामक प्राधिकारी के द्वारा, और आज उसकी सुनवाई थी। देखिए, अपडेट थोड़ा मैं देर में दे रहा हूँ क्योंकि पूरा दिन बहुत व्यस्त भरा था, मौका ही नहीं मिला वीडियो बनाने के लिए। तो दोस्तों, आज की अपडेट ये है urdu केस की। परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय की तरफ से सरकारी अधिवक्ता महोदय जी ने पाठ्यक्रम संबंधित जवाब लगाने के लिए समय मांगा, यानी उन्होंने आज की डेट में जवाब ही नहीं लगाया। ठीक है, इस पर जज महोदय बहुत गुस्से में थे। उन्होंने उनको ये भी फटकार लगाई कि भाई परीक्षा की तिथि जो है वो 27 मई निर्धारित है और आप जवाब कब लगाओगे। अब अगली जो सुनवाई की तिथि है वो है 23 मई 2018। आप सभी लोग पढ़ाई जारी रखें। देखिए, urdu वाले केस में अगली डेट लग चुकी है 23 मई। वैसे urdu को अगर शामिल किया जा सकता है, 90% लोग अंदाज़ा लगा रहे हैं कि urdu पाठ्यक्रम में शामिल हो जाएगा। ठीक है, अगर मान लीजिए urdu शामिल होता भी है तो भी इसका परीक्षा पर फ़िलहाल मुझे लगता है कि यही फ़र्क पड़ेगा कि 10 दिन 15 दिन टल सकती है। ऐसा नहीं कि 27 को ही हो जाए एग्ज़ाम अगर urdu आता है तो। बाकी <coughs> परीक्षा नियामक प्राधिकारी की जो सुपर तैयारी है वो 27 की है, क्योंकि उन्होंने आज फॉर्म भरवा लिया है सबसे। अब आगे करेक्शन की डेट ला करके वो 24 को एडमिट कार्ड दे सकते हैं। 23 को सुनवाई है और 24 को एडमिट कार्ड की वो है। तो आने वाले भविष्य में ही ये तय होगा कि क्या होगा। तो फिलहाल आज की अपडेट में दोस्तों यही अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि urdu अगर नहीं आता है तो केस जैसा है, परीक्षा तिथि वगैरह सब ज्यों का त्यों रहेगा, 27 को आपका पेपर हो जाएगा। लेकिन अगर urdu का पेपर आता है तो परीक्षा नियामक प्राधिकारी को कम से कम 10 प्रश्न बनाने के लिए अलग से कुछ समय लगेगा, हफ्ते भर का। तो मान के चलिए परीक्षा 10 दिन, 15 दिन या मैक्सिमम जून के लास्ट तक जा सकती है, ऐसा संभावना बताई जा रही है। बट अभी का क्या है कि अभी आप लोग पढ़ते रहें, क्योंकि जो प्रोसेस है वो स्टार्ट हो चुका है, फॉर्म भरने का, करेक्शन करने का, फीस जमा करने का और एडमिट कार्ड का। ये प्रोसेस पीएनपी से शुरू हो गया है। और वहाँ पर अगर आप पूछने जाएंगे कि परीक्षा कब होगी या टलेगी, तो वो लोग ये नहीं कह रहे हैं कि परीक्षा टलेगी, वो यही कह रहे हैं अपने कैलेंडर में जो उन्होंने छापा है। तो फिलहाल सभी अभ्यर्थी तैयारी करते रहें। ये थी अपडेट urdu केस में। अब जो होगा वो 23 मई को पता चलेगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद। अपना डेडिकेशन ज़रूर बनाए रखें, उसे ना बिगड़ने दें। आगे की अपडेट आपको इसी चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन दबा के रखिए, लाइक कर दीजिए वीडियो को। Thank you so much.